हेलो, नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का आज के स्पेशल सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, एक बार सेशन को अपने सभी साथियों तक शेयर जरूर कर दें ताकि आपके जितने और भी साथी हैं वो भी सेशन के साथ जुड़ सकें। तो जितने विद्यार्थी हैं एक बार जरा सेशन को शेयर कर दीजिए, जहां भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप हो, जहां भी आपका टेलीग्राम ग्रुप हो, तो उससे क्या है कि आपके जो पुराने साथी हैं वो भी यहाँ तक जुड़ जाएंगे। आज के सेशन में हम लोग चैप्टर टू करेंगे, जिसमें विकास की अवधारणा और अधिगम के साथ साथ उनका जो संबंध है और उसकी अवस्थाएं जो हैं वो पढ़ने वाले हैं। तो जितने भी विद्यार्थियों ने अगर अभी तक हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है, जहां से आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती है कि कौन सी क्लास कितने बजे होने वाली है और इसका पीडीएफ भी आपको वहीं अपलोड कर दिया जाता है, तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड जरूर कर लें और आपके जो साथी हैं उनको भी डाउनलोड करा दें। और जो विद्यार्थी अगर हमसे पर्सनली इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो ये वाला यूज़र नेम सर्च करेंगे और आप यहाँ हमसे जुड़ सकते हैं। फटाफट से क्वेश्चन शुरू करेंगे। क्वेश्चन नंबर पहला, आप लोग तैयार हैं? अगर तैयार हैं तो एक बार यस लिखिए, फिर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर देखो पहला, पहला क्वेश्चन है कि चरित्र का विकास होता है इच्छा शक्ति के द्वारा, या फिर बर्ताव या व्यवहार के द्वारा, नैतिकता के द्वारा, या फिर इनमें से सभी के द्वारा। आंसर कीजिए फटाफट से। ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, या फिर ऑप्शन सी, या फिर ऑप्शन डी। फटाफट से आंसर कीजिए। सभी बच्चों का एकदम सही और धमाकेदार जवाब आ रहा है। वेरी गुड, वेरी नाइस, वाह बहुत सुंदर। आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से सभी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर दूसरा, दूसरा क्या कह रहा है? अल्पवयस्क बच्चों के अधिगम में अभिभावक की भूमिका होनी चाहिए। Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। बोलिए क्या होगा सही जवाब? वेरी गुड, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? Option B. देखो बच्चा अल्पवयस्क है, वयस्क नहीं है, है ना? तो अल्पवयस्क बच्चों के अधिगम में जो अभिभावक की भूमिका है वो अग्र सक्रिय होनी चाहिए, संवेदनात्मक नहीं होनी चाहिए, उदासीन भी नहीं होना चाहिए, निषेधात्मक भी नहीं होनी चाहिए। अग्र सक्रिय का मतलब होता है कि आगे बढ़कर एक्टिव होना चाहिए। बच्चा तो एक्टिव है ही है, लेकिन पेरेंट्स को भी ये चिंता करनी चाहिए कि हमारा बच्चा पढ़ रहा है, हमारा बच्चा टाइम से ट्यूशन जा रहा है, टाइम से ट्यूशन आ रहा है, उसकी परफॉर्मेंस क्या है, तो थोड़ा सा पेरेंट्स को एक्टिव होना चाहिए। ये बात पूछी है। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखो जरा, बचपन का सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता है। क्वेश्चन नंबर तीन बताइए।
क्या होगा सही जवाब? बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की अनूठी अवधि है। बच्चों को युवा प्राप्त वयस्कों के रूप में सबसे अच्छा माना जाता है। बहुत तरीके से बच्चे प्राप्त वयस्कों के बराबर हो जाते हैं। बचपन आधारित रूप से प्रतीक्षा अवधि है। तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए, बचपन जो है वो वृद्धि और परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है, है ना। क्वेश्चन नंबर चार देखो जरा। चार में क्या है? एक प्रासामान्य बारह वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है। सबसे अधिक होना जो संभव है वो क्या होगा? बोलिए, क्या होगा इसका सही जवाब? क्वेश्चन नंबर चार, वयस्कों को खुश करने के बारे में दुश्चिंता की अनुभूति, वयस्कों को खुश करना चाहता है बालक, क्या ये बात सही है? दूसरा विकल्प है समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी, कुल प्रेरक समन्वय में कठिनाई, अब और यहाँ में उसकी रुचियों को सीमित करना। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी, यानी कि उसका जो साथी है, है ना, उसके लिए वो बहुत बेचैन रहेगा। क्योंकि होता क्या है, इस अवस्था में बालक अपने समूह को ज़्यादा महत्व देता है, है ना, और उनका जो अटेंशन है वो प्राप्त करना चाहता है। आपने देखा होगा कि इस अवस्था में क्या होता है कि बालक जो है बालक के ग्रुप में रहना पसंद कर देता है, है ना। तो अपने साथियों के प्रति वो बहुत विचार करता है, सोचता है कि भाई यही अब मेरी दुनिया है। परिपक्वता का संबंध किससे है? सृजनात्मकता से है, विकास से है, वृद्धि से है, सॉरी बुद्धि से है, या फिर रुचि से है? क्वेश्चन नंबर पांच, बोलिए। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, यानी परिपक्वता का जो संबंध है वो आपका विकास से है, है ना। और विकास जो है वो वह प्रक्रिया है जिसमें बालक का मानसिक और शारीरिक रूप से होता है और परिपक्वता की ओर अग्रसर होता है। छह देखो जरा, क्वेश्चन नंबर छह, शरीर के आकार में वृद्धि होती है क्योंकि संवेगात्मक, शारीरिक और गत्यात्मक विकास, नैतिक और संज्ञानात्मक। देखो शरीर की बात की जा रही है, यहाँ बात किसकी हो रही है? शरीर की हो रही है। तो आपका विकल्प बी है जो बिल्कुल सही हो जाएगा, शारीरिक और गत्यात्मक विकास। क्वेश्चन नंबर सात, सात में क्या है दोस्त? एक तेरह वर्षीय बालक बात बात में अपने बड़ों से झगड़ा करने लगता है और हमेशा स्वयं को सही साबित करने की कोशिश करता है। वह विकास की किस अवस्था में है? बालक है तेरह वर्ष का, बोलिए।
क्या होगा भाई? तेरह वर्ष का बालक है तो सीधी सी बात है, ये आपका क्या हो जाएगा? किशोरावस्था हो जाएगा, है ना। किशोरावस्था जो है वो जीवन का सबसे कठिन कठिन जो काल है उसको माना जाता है। क्वेश्चन नंबर आठ, आठ में क्या है? मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर आठ बोलिए, तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option D. सभी विद्यार्थियों ने एकदम सही जवाब दिया है, ऑप्शन डी। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? क्वेश्चन नंबर नौ बोलिए, ये अच्छा प्रश्न है। बाल्यावस्था, वृद्धावस्था, किशोरावस्था और शैशवावस्था। बोलिए क्या होगा सही जवाब? इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन ए। कई विद्यार्थी सी लगा रहे हैं बट नहीं। बाल्यावस्था में बालक शर्म और गर्व जैसी भावना का विकास कर लेता है, उसको ये सब चीज़ें अनुभूति हो जाती है। तो इसका सही जवाब होगा आपका बाल्यावस्था। देखो आपने देखा होगा कि बाल्यावस्था में बालक होता है और अगर बालक से कुछ हम लोग मजाक में भी कहते हैं तो बालक तुरंत शर्म करने लग जाता है। तो ये सब चीज़ें बच्चे में बाल्यावस्था के दौरान ही आ जाती हैं। क्वेश्चन नंबर दस, शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? बोलिए, शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता क्या नहीं है? शैशवावस्था में क्या करना है आपको? बोलिए, चिंतन प्रक्रिया नहीं करनी है, आराम से मस्त पड़े रहना है, कुछ सोचना ही नहीं है, खाना पीना सब व्यवस्था अपनी लगनी है। तो सही जवाब क्या होगा? Option A. अगला देखो जरा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, शारीरिक विकास का क्षेत्र क्या है? स्मृति, स्नायुमंडल, अभिप्रेरणा और समायोजन। बोलिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। देखो स्नायुमंडल जो है ना, ये आपका शारीरिक विकास से है, बाकी स्मृति, अभिप्रेरणा और समायोजन ये सब आपके मानसिक विकास से हैं। किससे हैं? मानसिक विकास से संबंधित हैं। और ये जो है ये आपका केवल और केवल शारीरिक विकास से संबंधित है। अगला देखो जरा, तनाव और क्रोध की अवस्था क्या है? सबसे ज्यादा तनाव कब आता है? सबसे ज्यादा क्रोध कब आता है? बोलिए, क्या होगा? सही जवाब आपका ऑप्शन सी यानी कि किशोरावस्था हो जाएगा। अगला देखो जरा, क्वेश्चन नंबर तेरह, विकास में वृद्धि से क्या तात्पर्य है? तेरह, आकार, सोच, समझ, कौशलों में वृद्धि, वजन में वृद्धि, ज्ञान में वृद्धि या फिर संवेग में वृद्धि। बोलिए, विकास में वृद्धि से क्या तात्पर्य है? बहुत सही, बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं आप लोग। आंसर ए ऑप्शन है वो आप सबका बिल्कुल सही है, जितने भी विद्यार्थियों ने ए ऑप्शन सही जवाब दिया है। अगला क्वेश्चन देखो जरा, बाल्यावस्था होती है 21 वर्ष तक, 5 वर्ष तक, 12 वर्ष तक या फिर नन ऑफ these, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। बोलिए, बाल्यावस्था पूछ रहे हैं भाई। अभी ये क्वेश्चन हम लोग देख के आए थे कि बालक अगर 13 वर्ष की अवस्था में है तो वह क्या है, तो सही जवाब क्या है? ऑप्शन सी, 12 वर्ष तक जो है वो आपकी बाल्यावस्था होती है। अगला देखो जरा, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? बोलिए बोलिए बोलिए। क्वेश्चन नंबर 15, किसने कहा है? सही जवाब है आप सबका ऑप्शन ए। जिन भी विद्यार्थियों ने ए ऑप्शन पर टिक किया है, ए ऑप्शन कमेंट बॉक्स में लिखा है, उन सबका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 16, क्या जवाब होगा? विग, विग व हंट के अनुसार डैश की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है परिवर्तन। परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। अब किस अवस्था में ये सब हो जाता है, ये चीज पूछी है इस प्रश्न में। बोलिए बोलिए, बताइए। सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, किशोरावस्था, है ना। अगला देखो जरा, क्या होगा, क्या होगा इसका सही जवाब?
पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। सत्रह, खेलने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था या फिर दल या समूह में रहने की अवस्था। तो पूर्व बाल्यावस्था की जो विशेषता है ना, सॉरी विशेषता नहीं है, वो है दल या समूह में रहने की अवस्था। बाकी ये सारी है तीनों। अगला देखो जरा, विकास का अर्थ क्या है? विकास का अर्थ क्या है? परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, अभिप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला, अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला। बहुत बढ़िया और अल्टीमेट क्वेश्चन है ये। विकास का अर्थ क्या है, बोलिए। इसका सही जवाब जितने विद्यार्थियों ने सी आंसर किया है उन सब का सही है, सी वाले सब सही है। देखिए विकास जो एक ऐसा परिवर्तन है जिसमें क्या होता है, उत्तरोत्तर वृद्धि होती रहती है। समय के अनुसार व्यक्ति में जो परिवर्तन होते रहते हैं वो सब आपके विकास कहलाते हैं ना। और विकास जो है मानव का शारीरिक, मानसिक और उसके अनुभव के फलस्वरूप जो परिवर्तन होते हैं उसकी एक श्रृंखला है जो आपके जीवन पर्यंत तक चलती है। तो इसलिए इसका सही जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखो जरा, खिलौनों की आयु कहा जाता है, पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है, शैशवावस्था को कहा जाता है, उत्तर बाल्यावस्था को कहा जाता है, या फिर ऑल ऑफ these यानी कि इनमें से सभी को कहा जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? खिलौनों की आयु किसको कहा जाता है? सही जवाब आपका हो जाएगा पूर्व बाल्यावस्था को खिलौनों की अवस्था भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस, विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? बोलिए। क्वेश्चन नंबर बीस, बहुत हलवा और अल्टीमेट क्वेश्चन है ये बीस, करते रहिए आंसर। बहुत सुंदर, सही जवाब है ऑप्शन ए, क्योंकि इसमें आपसे नेगेटिव पूछा है। अगला देखिए, सामान्य परिपक्वन से पहले प्रशिक्षित करना प्रायः क्या कहलाता है? यानी कि कोई व्यक्ति है सामान्यतः परिपक्व नहीं हुआ है, उससे पहले हम आपको उसको प्रशिक्षित करे दे रहे हैं, बोलिए क्या होगा? कुल मिलाकर हानिकारक हो जाएगा। सामान्य कौशलों के निष्पादन के संदर्भ में बहुत लाभकारी होता है। लाभकारी हो या फिर हानिकारक, यह इस पर निर्भर करता है कि प्रशिक्षण में किस विधि का प्रयोग किया गया है। बोलिए ए बी सी डी में से क्या सही होगा?
क्या सही होगा? क्वेश्चन नंबर 21, तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन सी, ये चाहे लाभकारी हो या हानिकारक हो, इस बात पर निर्भर करता है कि हमने जो आपको प्रशिक्षण दिया है उसमें कौन-कौन सी विधियों का प्रयोग किया गया है। 22 देखो जरा, निम्नलिखित में से कौन सा विकास उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त नहीं है? बोलिए 22, क्वेश्चन नंबर 22 क्या होगा 22 में? निम्नलिखित में से कौन सा विकास उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त नहीं है? सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, एक पुरुष या स्त्री की सामाजिक भूमिका प्राप्त करना। एक बात बताओ, बालक बाल्यावस्था में है, आप उसका ब्याह करके उसको एक भूमिका में लाना चाहते हैं, बेचारा तो अभी तो खुद ही बाल्यावस्था में है, 12 वर्ष की अवस्था में आप बालक की शादी ब्याह कर देंगे, उसको जिम्मेदारी दे देंगे, नहीं देंगे ना। अगला देखो जरा 23, यदि छात्र अधिकांश कार्य स्वयं के हाथों से करेगा तो क्या होगा? बोलिए। क्वेश्चन नंबर 23, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी या फिर ऑप्शन सी या फिर डी। 23, सही जवाब होगा आपका ऑप्शन ए, बच्चे में आत्मनिर्भरता आएगी, आत्मनिर्भर बनेगा, है ना। 24 देखो जरा, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। नवजात शिशु का भार कितना होता है? 8 पाउंड, 7 पाउंड, 9 पाउंड या फिर 6 पाउंड। सही जवाब है आपका 7 पाउंड। कहीं कहीं आपको एग्जैक्ट मिलेगा 7.5। गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? 640, 280, 150, 390। सही जवाब है आपका ऑप्शन बी यानी कि 280। अगला देखिए जरा, वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? 26, पर्यावरण, आहार, स्वास्थ्य या फिर ऑल ऑफ these यानी कि इनमें से सभी। बोलिए सही जवाब क्या होगा आपका? ऑप्शन डी यानी कि इनमें से सभी। 27 देखिए, मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल और कठिन है? बिल्कुल हलवा क्वेश्चन है ये तो, बोलिए।
सही जवाब ऑप्शन बी किशोरावस्था। अट्ठाईस देखो, एक शिशु का सामाजिक विकास निर्भर होता है शिशु को मिलने वाले प्यार और अपनत्व पर, उसके अन्य लोगों के साथ अंतःक्रिया का क्रिया पर, उसके द्वारा दूसरों पर ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता पर, या फिर ऑल ऑफ these यानी कि इनमें से सभी पर। बताइए। अट्ठाईस, अट्ठाईस, option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी, यानी कि ऑल ऑफ these, ये सभी हैं। अगला देखो जरा, गर्भधारण से शिशु के जन्म की अवधि को क्या कहते हैं? उनतीस, बताइए आंसर। सही जवाब है आपका ऑप्शन सी, प्रसव पूर्व काल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस, मानवों या फिर मनुष्यों में विकास की सबसे तीव्र गति होती है शैशव काल में, किशोरावस्था में, यौवन अवस्था में या फिर बाल्यावस्था में? बोलिए। मनुष्य में विकास की सबसे तीव्र गति पूछा है भैया, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, किशोरावस्था में। किशोरावस्था में क्या होता है कि विकास की सबसे तीव्र गति किशोरावस्था में पहुंच जाती है, क्योंकि किशोरावस्था में जो विकास है वो तीव्र गति से बालक उसमें क्या होता है, सामंजस्य नहीं बैठा पाता है। सामंजस्य स्थापित न होने के कारण जो है ना तनाव उत्पन्न हो जाता है। तो यही अवस्था होती है जिसमें बहुत तीव्र गति से होता है, बालक सामंजस्य नहीं बैठा पाता है। अगला देखो जरा, इकतीस, इनमें से कौन सी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करती है तथा इस प्रकार शरीर को सामान्य तथा आनुपातिक विकास को प्रभावित करती है? इकतीस बताइए जरा। हमने आपको एक ट्रिक बता रखी थी पी एम वाली, अगर याद है तो फिर आंसर कर दो आप लोग, नहीं याद है तो कोई बात नहीं। सही जवाब है आपका ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। देखो ये पीयूष ग्रंथि है, पीयूष ग्रंथि आपकी मास्टर ग्रंथि होती है, इसमें कोई भी मास्टर ग्रंथि नहीं दी है, तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। बत्तीस, बालक का प्रारंभिक विकास मुख्यतः किस पर निर्भर करता है? बताइए आंसर, किस पर निर्भर करता है?
सही जवाब है आपका ऑप्शन बी, माता पिता पर। अगला देखो जरा, तैंतीस। निर्धन परिवारों के बच्चे जो छोटे आकार के परिवार से संबद्ध हैं, उनको विकास के बेहतर बेहतर जो वातावरण पाने के मौके होते हैं, क्योंकि उन्हें बड़े परिवारों के निर्धन बच्चों की अपेक्षा क्या होता है? Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। बोलिए। सही जवाब है आप सबका ऑप्शन सी, क्योंकि देखो एक बच्चा निर्धन परिवार से है, एक बच्चा सर्वसंपन्न परिवार से है, तो जो दूसरा बच्चा है उसको इन बच्चों की अपेक्षा परिस्थितियां जो है ना पढ़ने के लिए बेहतर प्राप्त होती हैं। जैसे हमारे लोगों के पुराने जो लोग हैं, पिताजी या बाबा रहे होंगे, तो उनको पढ़ने के लिए इतनी बेहतर सुविधाएं या बेहतर व्यवस्थाएं नहीं मिल पाई जितनी हम लोगों को मिल रही हैं। मिल रही है कि नहीं मिल रही, बताइए। चौंतीस, प्रतिबिंब, अवधारणा, प्रतीक एवं संकेत, भाषा, शारीरिक क्रियाएं और मानसिक क्रियाएं ये किसमें अंतर्निहित हैं? बोलिए। ए बी सी डी। सही जवाब है आपका ऑप्शन ए, ये विचारात्मक प्रक्रिया के अंतर्गत है। पैंतीस, विकास के परिप्रेक्ष्य में समय के साथ होने वाले परिवर्तनों में निम्न में से क्या शामिल है? बोलिए। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, सही जवाब है आपका ऑप्शन डी। छत्तीस देखो जरा, बोलिए। छत्तीस, बताइए आंसर क्या होगा सही जवाब। एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी मानी जाती है? विकासी विधि सबसे अच्छी विधि मानी जाती है, है ना। हरलॉक ने क्या कहा है कि विकास की प्रक्रिया गतिशील होती है और विकासात्मक परिवर्तनों का उद्देश्य बालक के पर्यावरण के साथ समायोजन की भी योग्यता जो है वो प्राप्त करना चाहता है। तो A option is the right answer. सैंतीस देखो जरा, छात्रों में अच्छे नागरिक के गुण कैसे समाहित किए जा सकते हैं? उन्हें राष्ट्रीय नायकों से परिचित कराकर, उन्हें कतिपय सामुदायिक सेवा कार्य आवंटित करके, उन्हें भारतीय संविधान से परिचित करा के, उन्हें अच्छी नागरिकता का भाषण देकर। बताइए क्या होगा आंसर?
बहुत सुंदर, सही जवाब है आपका ऑप्शन ए। अब देखो कई विद्यार्थी कह रहे हैं कि ऑप्शन बी सही है, नहीं सही है। आप कोई छात्र हैं, ठीक, आप उन्हें कोई छोटा सा एक सामुदायिक कार्य दे दें तो उससे क्या लगता है कि आपको अच्छे नागरिक के गुण विकसित हो जाएंगे। कहीं भंडारा है, ठीक है ना, आपसे बच्चों ने कह दिया चलो तुम लोग पानी दोगे, तो उन्हें अगर आपने कोई एक सामुदायिक सेवा कार्य दे दिया तो उससे आप क्या समझ सकते हो कि अच्छे नागरिक के गुण बच्चे में आ जाएंगे। जबकि ए ऑप्शन क्या है, उन्हें राष्ट्रीय नायकों से परिचित करा के, भारत के महान व्यक्तित्व किताब है, बच्चों के लिए क्यों चलाई जाती है, क्यों चलाई जाती है भैया? इसीलिए तो चलाई जाती है कि बच्चा अपने देश के जो महान पुरुष हैं, अच्छे लोग हैं, उनसे परिचित हों। जब परिचित होंगे, उनके विषय में जानेंगे, पढ़ेंगे, सीखेंगे, तभी तो अच्छे नागरिक के गुण उनमें आएंगे। भाई हम लोग रामायण देखते हैं, क्यों देखते हैं भाई? देखने के पीछे का कारण क्या है कि कम से कम उनके जो गुण हैं, वो जिन आदर्शों पे चले हैं, हम उनका अनुसरण करें। एक भी बात यदि हम सीख पाए तो हमारा जीवन सार्थक हो जाए। अड़तीस देखो जरा, छह या सात वर्ष का बालक दूसरों के विचारों को स्वीकार करने के योग्य नहीं होता है, बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होता है जैसे आप लोग हैं, कल्पनाशील होता है, अहम केंद्रित होता है, बालक बहुत छोटा होता है। बोलो अड़तीस, सही जवाब क्या होगा? बालक होता है अहम केंद्रित, सोचता है हम हैं सो कोई नहीं, है ना। उनतालीस देखो जरा, ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है आज का। वृद्धि के बारे में क्या सही नहीं है? थर्टी नाइन, अभिवृद्धि मात्रात्मक होती है, अभिवृद्धि शारीरिक होती है, ये जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है और अभिवृद्धि मापनीय होती है। बताइए क्या होगा सही जवाब? सही जवाब क्या होगा? देखो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, अभिवृद्धि है जो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। ये नहीं है भैया, देखिए जो आपकी वृद्धि है और जो आपका विकास है, है ना, वृद्धि जो है वो विकास का ही भाग होता है। अभिवृद्धि है जो आपकी वो निश्चित आयु तक चलने वाली प्रक्रिया होती है, और जो आपका विकास है डेवलपमेंट वो कब तक चलेगा बताइए जरा आप लोग। और ये आज का लास्ट क्वेश्चन चालीस, छह से ग्यारह वर्ष आयु वर्ग के बालकों की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। चालीस, सीखने के लिए शिक्षकों पर निर्भर होते हैं, बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगमकर्ता होते हैं, बालक शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करते हैं, बालक सीखने में रुचि नहीं रखते हैं। क्या होगा सही जवाब? बिल्कुल परफेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन बी, बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगमकर्ता होते हैं, है ना, जिसका भी बी ऑप्शन है उन सबका सही है। अब एक बार जरा हमें ये बताइए किसके 40 में से कितने अंक आए हैं। अगर आपके 35 प्लस हैं तो आप समझिए आपकी तैयारी बहुत बेहतर चल रही है। अगर आपके इससे कम है तो आपको थोड़ा सा मेहनत करने की और आवश्यकता है। जो विद्यार्थी टेलीग्राम पे अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं CDP by Manish sir से, तो वो लोग जुड़ जाएं। वहाँ आपकी डेली क्विज रात को 10 बजे होती है, ठीक है ना। और जो विद्यार्थी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हैं, एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लें। और इस चैनल पर अभी आपको कम से कम 200 विद्यार्थियों की और आवश्यकता है, तब आपके 1000 सब्सक्राइबर पूरे होंगे। और 1000 सब्सक्राइबर जब आपके पूरे हो जाएंगे तो इस चैनल पर हम लोग भी लाइव आ सकते हैं। बिना 1000 सब्सक्राइबर के हम लोग लाइव नहीं आ सकते हैं, तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा प्रयास करिए कि शीघ्र अतिशीघ्र 1000 की संख्या पूरी हो जाए। बाकी आज का सेशन कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और आप लोग एक सलाह और दीजिएगा, क्या ये वाला जो सेशन है इसको बढ़ा के एक घंटे का कर दिया जाए, यानी कि एक घंटे के प्रश्न कर दिए जाएं आपके लिए। तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much, bye bye, take care.